नमस्कार, मैं देवशंकर नवीन, भारतीय भाषा केंद्र, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, नई दिल्ली में प्रोफेसर हूँ। इस सप्ताह आपने हिंदी गद्य साहित्य कथा साहित्य विषयक पत्र में आख्यान शास्त्र के विविध आयाम और उपन्यास की संरचना शीर्षक पाठ का अध्ययन किया। इस क्रम में आपने जाना कि आज के समय में आख्यान मात्र एक साहित्यिक प्रारूप नहीं है, इसकी व्याप्ति सर्वत्र, सर्वदा और अग्रगण्य है। इसका संबंध हमारी भाषा चेतना तथा भाषा शिक्षण से है। यह हमारी तमाम सांस्कृतिक अभिव्यक्तियों या प्रारूपों में एक आधारभूत चेतना के रूप में विद्यमान है। महाकाव्य, पुराण, उपन्यास, कहानी, मिथक, प्रगीत, नाटक, सिनेमा, पेंटिंग, स्थापत्य, वार्तालाप, सब कुछ में यह लागू है। आख्यान की व्यापकता के कारण आधुनिक संदर्भों में इसके क्रमबद्ध अध्ययन हेतु आख्यान शास्त्र की शुरुआत हुई। इस सप्ताह आपने उपन्यास के उद्भव विकास से लेकर उसके कथ्य, शिल्प, संरचना, भाषा, कथोपकथन, चरित्र चित्रण, देश काल एवं भविष्य तक के बारे में जानकारी हासिल की। आपने उपन्यास के रूप विधान, ऐतिहासिक बोध, उद्देश्य, चरित्रांकन, संवाद आदि के बारे में भी जाना। साहित्यिक विधा के रूप में उपन्यास की आधुनिकता, उसके सामाजिक सरोकार, राजनीतिक चिंता, ऐतिहासिक दायित्व से आप परिचित हुए। उपन्यास की प्रकृति, उपादेयता और पाठ प्रक्रिया से अवगत हुए। विषय, रूप और कथ्य संबंधी नवीनता के चलते कहन शैली, संरचना और दृष्टिकोण में आए बदलाव को बेहतर ढंग से जाना। उपन्यास के उद्देश्य, भूमिका, कथ्य और परिणति से अवगत हुए। उपन्यास की मूल संवेदना पर ठहर कर विचार करने की जरूरत समझी। उपन्यास के उद्देश्य की साहित्यिकता और प्रासंगिकता के जटिल अंतঃसंबंध से आप परिचित हुए। उपन्यास में लक्षित उद्देश्य की पूर्ति और कथ्य की सफल प्रस्तुति हेतु रचनाकार के निजी तर्क की अनिवार्यता को जाना। आपने सीखा कि तर्क कमजोर होने पर लाख दर्जा बेहतर होकर भी कथ्य और उद्देश्य विफल हो जाता है। इसी तरह आप अगले सप्ताह हिंदी गद्य कथा साहित्य का उद्भव एवं विकास, हिंदी उपन्यास लेखन, पृष्ठभूमि एवं परंपरा और हिंदी उपन्यास लेखन प्रमुख प्रवृत्तियां के बारे में जानकारी हासिल करेंगे।